आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, the question is Sonia picks up a card from the given card. ठीक है, Sonia को एक कार्ड पिकअप करना है इनमें से जितने हमने दे रखे हैं। ठीक है, calculate the probability of getting a Y card. तो हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है वाई कार्ड की। ठीक है, तो हमारी प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, probability that is equal to total outcomes. ठीक है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स इस क्वेश्चन में आ जाएंगे, टोटल आउटकम्स, और न्यूमरेटर में क्या आएगा, पॉसिबल आउटकम्स। ठीक है, पॉसिबल आउटकम्स का मतलब है इस क्वेश्चन में जो हमसे पूछा है कि वाई कार्ड्स की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो वाई कार्ड कितने आएंगे इस इन सारे कार्ड्स में, वो क्या हो जाएगा पॉसिबल आउटकम। तो probability that is equal to total outcomes is कितने कार्ड्स हैं हमारे पास टोटल, 1 2 3 4 5, 5 और 5 10। ठीक है, और पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं हमारे पास वाई कार्ड वाले, वाई कार्ड वाले हमारे पास एक तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया, ठीक है, दूसरा वाई और ये हो गया थर्ड, तो 1 2 एंड 3, तो हो जाएगा थ्री बाय टेन। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी 0.3 वाई कार्ड की। ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।